हेलो लर्नर्स, और स्वागत है आपका इस सेशन में which is how to revise like a pro. क्योंकि एक बहुत सारी क्वेरीज आ रही थी कि सर हमारा ये सब्जेक्ट हो चुका है, राइट, आपसे एंशिएंट मिडिवल पढ़ लिया है तब सब समझ में आ गया था, लेकिन अब भूल गया, समय हो गया। मॉडर्न पढ़ लिया था अब भूला गया है, समय हो गया काफी, राइट। तो हम भूल गए हैं and we are not at all feeling confident, क्या हमें एग्जाम अटेंड करना है नहीं करना है। अब एग्जाम अटेंड नहीं करना या करना है वो बाद में बात करेंगे, बट अभी बात करते हैं भूलने पे, राइट ना, कि ये जो भूल रहे हैं तो क्या ये एक नेशनल समस्या है, क्या ये सबके साथ हो रहा है या सिर्फ आप ही के साथ हो रहा है, ये बातें थोड़ा समझेंगे और इसको एड्रेस करेंगे, समझेंगे कि वो चार स्टेप्स कौन से हैं जिसमें, जिससे आप बहुत ही आसानी से रिवीजन कर पाएंगे, क्रैक कर पाएंगे कोई भी एग्जामिनेशन। और अभी हम टारगेट कर रहे हैं prelims या फिर upsc cse। वो लोग बहुत खुशकिस्मत थे जो इश्क को काम समझते थे, हम जीते जी मशरूफ रहे कुछ इश्क किया कुछ काम किया। चलिए तो बात शुरू करते हैं। मैं Abhishek Srivastava, I am faculty and author for history and culture, और अभी मैं पीडब्ल्यू पे पढ़ा रहा हूँ history and culture of course, right. इसके पहले मैं अनअकैडमी पे डायरेक्टर भी था, राइट। और अभी जो है जैसा कि मैंने कहा फिजिक्स वाला पे मैं आपको हिस्ट्री और कल्चर पढ़ाता हूँ। तो पॉइंट पे आते हैं और जो है बात करते हैं भूलने की, है ना, कि भूलना कहां से शुरू हुआ। तो थोड़ी सी हिस्ट्री डालते हैं इसमें। तो कहानी शुरू होती है हरमन एबिंगहॉस से। भूलना यहां से नहीं शुरू होता, यहां से हमें कुछ पता चला। तो Hermann Ebbinghaus, he is a German psychologist in the in the nineteen century, और इन्होंने एक एक्सपेरिमेंट अपने ऊपर ही किया। उन्होंने फाइनली एक किताब पब्लिश की 1885 में, which is called as Über das Gedächtnis। इसको अगर इंग्लिश में कन्वर्ट करें तो this is memory, a contribution to experimental psychology। और यहां से एक टर्म आया the forgetting curve. Now what is this forgetting curve? तो इन्होंने अपने ऊपर एक्सपेरिमेंट किया और इन्होंने ऐसे बहुत सारे न्यूमरल्स जो थे वो पढ़े पहले, राइट, और फिर एक समय बाद अपने ऊपर जो है देखा कि हाँ मुझे कितना याद है, राइट, उसको प्लॉट किया कितना परसेंटेज याद है, फिर कुछ समय बाद देखा कितना याद है तो फिर प्लॉट किया कि हाँ इतना परसेंटेज याद है। ऐसे मल्टीपल राउंड्स ऑफ revision करने के बाद ही came back with a with a graph which is called as forgetting curve, कि हम धीरे धीरे जो भी हमने कुछ पढ़ा होता है वो धीरे धीरे डिके करने लगते और हम भूल जाते हैं, राइट, है ना, कि हाँ विद इन विद इन अगर हम इमीडिएटली देखें तो काफी बातें याद है जब हमने पढ़ी है, लेकिन उसके बाद within twenty minutes, within one hour, within nine hour, within one day, within one day almost sixty percent loss हो चुका है, राइट, ह्यूज लॉस हो चुका है। तो अगर इसको थोड़ा सा अपने अपने जो है पढ़ाई के हिसाब से देखें, एग्जाम ओरिएंटेड देखें, तो you realise कि जब क्लास हो रही होती है तो हंड्रेड परसेंट याद होता है, ऐसा लगता है सब समझ में आ रहा है, सब पता चल गया, बहुत बढ़िया, कभी नहीं भूलेंगे, है ना। ऐसा ऐसा गलत वहम हम लोग पाल लेते हैं कि हम कभी नहीं भूलेंगे। बट इमीडिएटली आफ्टर क्लास अगर आपसे पूछा जाए, right, within twenty minutes, within one hour पूछा जाए कि क्या आपको याद है, आप कहेंगे हाँ लगभग याद है, और धीरे धीरे सात दिन के अंदर आप सब कुछ भूल जाते हैं। तो within seven days you will forget everything. तो वो जो आपने, आपको जो लग रहा था, जो आपको फीलिंग दे रहा था कि आपको बहुत आता है, बहुत कॉन्फिडेंट आप फील कर रहे थे, within seven days it will be all gone. That means इसको काउंटर करना बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। अगर इस फॉरगेटिंग कर्व से आप नहीं लड़े तो सब्जेक्ट आप भूल जाएंगे, हाँ भाई बिल्कुल भूल जाएंगे, and that is the reason कि इसको काउंटर करना इंपॉर्टेंट है। तो काउंटर ऑब्वियसली काउंटर मांगता है revision, कि हाँ जो भी जो भी आपने पढ़ा है वो इमीडिएटली आफ्टर क्लास, जो मैं कहता हूं कि क्लास के बाद तुरंत पढ़ो, जो कुछ मैंने पढ़ाया है घर जाके revise करो, उससे थोड़ा सा कुछ कुछ नोट्स बनाओ, है ना, उसमें थोड़ा हाईलाइट करो, मार्क करो, तो इमीडिएटली आफ्टर क्लास एकदम से आपका जो रिटेंशन है वो बूस्ट कर देता है। और अब जब डिके होगा तो थोड़ा सा हायर, हायर लेवल पर रहेगा, राइट, है ना। फिर अगर 24 घंटे के अंदर पॉसिबल है तो भाई ठीक है, बहुत अच्छी बात है। 24 घंटे के अंदर बहुत सारे एग्जामिनेशन में समय इतना जा रहा होता है, जैसे यूपीएससी प्रिपरेशन में, कि आप विद इन 24 आवर्स नहीं कर सकते, तो at least within 1 week, right, within 1 week या विद इन 1 मंथ अगर आप एक और राउंड revision कर दें तो ये वापस थोड़ा सा इंप्रूव हो जाएगा, राइट। विद इन 1 मंथ एक और अगर revision हो जाए, एटलीस्ट पलट ही लो, तो ये और इंप्रूव हो जाएगा। तो ये ऐसे multiple round of revision will ensure कि जो आपका रिटेंशन है वो बढ़ता जा रहा है, राइट, है ना। तब कहीं धीरे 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 आप सब्जेक्ट को रिटेन कर पाएंगे। ऐसा कभी भी नहीं होगा कि 100% बातें याद रहेंगी, है ना, अनटिल एंड अनलेस तुरंत पढ़ा है। तुरंत पढ़ोगे तो हाँ दिमाग में रैम में रहेगा तो बातें ध्यान रहेंगी, बिल्कुल ध्यान रहेंगी, but otherwise, otherwise it is natural, it is but natural कि हाँ आप चीजें भूलेंगे। तो ऐसा नहीं कि हाँ ये आपके साथ ही हो रहा है, ये सबके साथ हो रहा है, राइट, है ना। तो जो है पॉइंट is कि अगर आप इसे काउंटर करेंगे तभी आप चीजों को रिटेन कर पाएंगे, तभी आप एग्जाम में क्वालिफाई कर पाएंगे या एग्जाम में अच्छा परफॉर्म कर पाएंगे। तो सवाल घूम फिर के आता है तो सर फिर revise कैसे करना है। तो पहले हमने समझा कि भूलेंगे सब, राइट, है ना, और revision इंपॉर्टेंट है, आप revision करेंगे तभी आप चीजों को रिटेन कर पाएंगे। बट revision की एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम क्या है? प्रॉब्लम है बोरिंग होता है revision, right, it's very very boring. देखो जब पहली बार आप पढ़ते हो, राइट, पहली बार, तो पहली बार बड़ा इंटरेस्टिंग लगता है, क्योंकि पहली बार गांधी जी के बारे में सुना, पहली बार मराठास के बारे में सुना, पहली बार मुगल्स के बारे में जाना, एंशिएंट इंडिया समझी, बड़ा अच्छा लगा, बड़ा मजा आया। तो पहली बार क्या होता है कि आपको दिमाग को जो स्टिमुलेंट मिलता है वो एकदम से आपको ग्रेटिफिकेशन देता है, बड़ा अच्छा लगता है कि हाँ यार क्या बात है, ज्ञानी होते जा रहे हैं, राइट, सब कुछ जान लिया हमने। लेकिन जब आप उसको revise करने बैठते हैं तो ऐसा कुछ नया नहीं मिल रहा होता है ना, और तब आपको लगने लगता है कि क्यों ही पढ़ रहे हैं, जीवन में ये क्या रखा हुआ है, राइट, है ना, इससे अच्छा फोन पे बात कर लें, इससे अच्छा इंस्टा पे रील देख लें। तो technically it is not at all entertaining. तो revision इंटरटेनिंग तो नहीं है, कोई मजा नहीं आता, बोरिंग होता है, and this is the biggest challenge. आप revision से इसलिए भी भाग रहे हैं क्योंकि आपका दिमाग कह रहा है कि ये बोरिंग है, इससे दूर रहो, इससे अच्छा वीडियो देख लो, राइट, इससे अच्छा कोई कुछ मूवी देख लो, तो वो आपको भगा रहा है, तो आप प्रोक्रास्टिनेट कर रहे हो, राइट, है ना। तो पहली बात, पहली बात एड्रेस करते हैं, राइट, जो एलिफेंट इन द रूम है कि हाँ revision इसलिए नहीं हो रहा क्योंकि वो बोरिंग है। दूसरी प्रॉब्लम हो सकती है आपके पास समय कम हो, लेकिन समय, समय जो है मैनेज करना होगा भाई, पार्ट ऑफ द जो स्टोरी है, पार्ट ऑफ द प्रिपरेशन है। तो अगर आप इससे भाग रहे हैं तो कहीं ना कहीं ये बात रियलाइज करिए कि आप इसलिए भाग रहे हैं क्योंकि ये बोरिंग है, ये मेहनत मांगता है, राइट। तो चलिए इसको एड्रेस करते हैं कि हाँ ये बोरिंग है, अब इसको सॉल्व कैसे करें। Now first step, first step is revise what, क्या पढ़ना है। अभी बहुत ही बेसिक स्टेप है लेकिन बहुत ही इंपॉर्टेंट स्टेप है, क्योंकि पहले ही स्टेप में कई लोग लड़खड़ा जाते हैं कि हमको revise ही क्या करना है, क्योंकि ये बोरिंग है तो आप इंटरटेनमेंट के चक्कर में बहुत सारी गलत चीजें करने लग जाते हो। नाउ लेट्स अंडरस्टैंड कि हमें, हमें टारगेट, हमें पहले समझना पड़ेगा कि हमें इस कंटेंट को revise करना है। किसको पढ़ revise करना है? जो सर आपने नोट्स बनाए थे और दूसरा कोई स्टैंडर्ड बुक जो आप साथ में फॉलो कर रहे थे। जो पढ़ाया गया था उसको revise करना है, उसी को तो revision बोलते हैं ना कि पहले पढ़ा हुआ इसे revise करना है। लेकिन गलती कहां पे करते हो आप लोग? आप लोग कहते हो नहीं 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 नहीं, क्योंकि इसमें तो मजा नहीं आ रहा, बोरिंग है ये, राइट। तो आप उसके साथ जो है डॉक्यूमेंट्री खोल लोगे, वीडियोस देखने लग जाओगे। इसके साथ कभी भी पुराने वीडियोस नहीं देखने होते। अब ऑनलाइन में क्या है कि वीडियोस भी अवेलेबल हैं, तो लोग बैठ के वीडियोस देखने लगते हैं क्योंकि, क्योंकि ये थोड़ा सा बेटर होता है, राइट। मेहनत भी कम लग रही होती, चुपचाप आप बैठे हो, क्लास चली जा रही है, आप कह रहे हो revise हो रहा है, वाह भाई वाह, राइट, सही लग रहा है। बट नहीं, revision, revision वाया वीडियोस बहुत ज्यादा टाइम टेकिंग हो जाता है and this can be disastrous. वापस वीडियो जब तक कोई कॉन्सेप्ट याद ही ना आए, समझ ही ना आ रहा हो, तब तक वापस वीडियो पे मत जाओ, right. You will have to rely upon your own notes जो आपने बढ़ाए हैं, बनाए हैं, या फिर क्लास के नोट्स अगर आपके पास हैं, किसी से कॉपी ले ली है आपने, जीरोक्स करा लिया है तो अलग बात है। प्लस वो स्टैंडर्ड बुक जो आप क्लास के साथ पढ़ना चाहते हो या पढ़ रहे हो, राइट, जो आपने फॉलो करी थी, right, that is the only content you need to revise. और इसमें गलती, गलती खाली वो वीडियो नहीं, आप यूट्यूब वीडियो देखने लग जाओगे, आप दो चार किताबें और रेफर करने लग जाओगे कि हाँ इतना तो जान लिया है, राइट, है ना, कि हाँ हमने जो है, आ, लेट से स्पेक्ट्रम तो पढ़ ली है, लेकिन अब हम बी एल ग्रोवर पढ़ेंगे, अब हम बंदोपाध्याय पढ़ेंगे, अब हम रामचंद्र गुहा पढ़ेंगे, तब आएगा इंटरेस्ट, तब दिमाग को लगेगा कि दिमाग खुल गया है, निर्वाणा मिल गया है, इनलाइटनमेंट आ रहा है, है ना, ऐसी फीलिंग आने लग जाएगी। दिस इज डिजास्ट्रस, क्योंकि आप इतना टाइम किल कर देंगे उसमें कि आप ये तो भूल ही जाएंगे, क्योंकि ये तो अब revision थोड़े हुआ, ये तो नई क्लास हो गई, राइट, नया कंटेंट हो गया। तो पुराने कंटेंट को इसने बूस्ट नहीं किया, इसने आपको नया कंटेंट दे दिया, इंटरटेनमेंट दे दिया, राइट। रियलाइज कि हाँ इट वाज बोरिंग, लेकिन हाँ पहली बात, पहली बात अभी पढ़ने नहीं जा रहे, पहली बात खाली चूज कर लेते हैं, फिगर आउट कर लेते हैं कि हम सिर्फ यही पढ़ें। पहली बात now we know कि हमें सिर्फ क्या पढ़ना है। Now comes the second point. Second point is target, क्योंकि अगेन हमें याद आया कि revision बोरिंग होता है, तो जब तक इस प्रॉब्लम को एड्रेस नहीं करेंगे ये प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगी। तो let's solve this problem, this is important point, target. तो लेट्स टॉक अबाउट टारगेट, कि दिमाग को बताना पड़ेगा कि दोस्त तुम revise क्यों कर रहे हो, राइट, है ना। ऐसा दिमाग को क्या है, थोड़ा सा बहलाना पड़ता है, बेवकूफ बनाना पड़ता है कि all is well, all is well, ऐसा करना पड़ता है, राइट। तो फिलहाल टारगेट देना पड़ेगा, दिमाग को ये बताना पड़ेगा कि मैं पढ़ रहा हूं क्योंकि टेस्ट आ रहा है, तो आपको टारगेट करना पड़ेगा कोई टेस्ट। अब ये एमसीक्यू बेस्ड टेस्ट हो सकता है अगर आप यूपीएससी प्रीलिम्स की तैयारी कर रहे हैं, ये डिस्क्रिप्टिव टेस्ट हो सकता है अगर आप जो है किसी ऐसे एग्जाम की तैयारी कर रहे हैं या यूपीएससी मेंस की तैयारी कर रहे हैं जिसमें आंसर्स लिखने हैं। प्लस ऐसा नहीं कि दिमाग को खाली बोलना है कि ये टेस्ट है, you have to, you will have to understand कि हाँ ये पढ़ने के बाद मैं ये टेस्ट दूंगा। फॉर एग्जाम्पल मैं मॉडर्न इंडिया पढ़ रहा हूं क्योंकि दो हफ्ते बाद सैटरडे को मैं एक टेस्ट दूंगा जिसमें मॉडर्न इंडिया के सवाल होंगे। अगर वो सेक्शनल टेस्ट हुआ तो बहुत अच्छी बात है, राइट, जिसमें सिर्फ मॉडर्न इंडिया होगा, बहुत ही अच्छी बात है, कमांड आ जाएगी, राइट। अगर वो सेक्शनल टेस्ट नहीं भी हुआ, अगर वो फुल लेंथ भी है, इवन देन काफी चीजें पहले पढ़ी भी हुई हैं, अब मॉडर्न इंडिया वाले पार्ट में मैं ज्यादा अच्छा स्कोर कर पाऊं, राइट, है ना। तो कहीं ना कहीं test should be, should be the prime objective of your preparation.
तो अगर टेस्ट एक प्राइम ऑब्जेक्टिव है तो दिमाग जो है बेटर परफॉर्म करेगा। ये बात आपको पता है वैसे, राइट। आपने रियलाइज करा है कि जब आपका कॉलेज में एग्जाम आता है तो उसके दो दिन पहले जो है आपकी जो एफिशिएंसी है एकदम चरम सीमा पे पहुंच जाती है, राइट, है ना। सब समझ में आने लगता है, रात भर में पूरा पूरा सिलेबस खत्म कर लेते हैं। कुछ लोगों को एक शाम पहले ही पता चलता है कि सिलेबस क्या है, राइट। कुछ लोगों को टीचर भी नहीं पता होता कि टीचर कौन है, लेकिन now they are like they are pro, <laughs> now they know कि हाँ अच्छा चौबीस घंटे में पेपर है, आओ खत्म करेंगे, रात भर में पढ़ना है तो हाँ खत्म कर देंगे, लेकर आएंगे जीरोक्स वगैरह। तो your efficiency becomes like जो है super high when you know कि हाँ जो आप पढ़ रहे हो इसको यूटिलाइज करना है कहीं पे, राइट, कोई तो इसका यूटिलाइजेशन है। और अगर ये टेस्ट सीरीज ऐसी टेस्ट सीरीज है जो कि जिसमें काफी लोग आने वाले हैं, तब तो कन्फॉर्मिटी भी है, आपको चैलेंज भी करना है, राइट, तब तो इज्जत जुड़ी हुई है उसमें, तो वो और अच्छी बात है, राइट। वो नहीं भी है, अगर आप खुद अकेले भी टेस्ट देने वाले हैं, it is still better, right, है ना, कि हाँ जो है बिना किसी टारगेट के अगर आप बढ़े तब तो और ज्यादा बेवकूफी है। तो जो भी है आपको फिलहाल अपना सब्जेक्ट जो भी आपने चूज किया है उसके अकॉर्डिंग ये टेस्ट सीरीज प्लान करनी पड़ेगी कि मैं जो भी पढ़ रहा हूं उसका एक एंड गेम है, उसका एक आउटकम है, इसलिए मैं पढ़ाई कर रही हूं या कर रहा हूं। This is the first. ये थोड़ा सा डिले करके होगा, राइट, है ना, कि मे बी एक हफ्ते बाद का आपने प्लान रखा कि एक हफ्ते बाद एक हफ्ते पढ़ लूं फिर टेस्ट, या दस दिन पंद्रह दिन पढ़ लूं फिर टेस्ट, ऐसा हो सकता है, पॉसिबल है, बट ये भी बहुत दूर है। आपका दिमाग अभी भी शातिर है, आपका दिमाग अभी भी थोड़ा सा आपको लुढ़काएगा, राइट, है ना, कि कहेगा कि हाँ अरे बहुत टाइम है, पढ़ ले, आखिरी दिन पढ़ लेंगे, है ना। तो ये और बड़ी प्रॉब्लम है। Now, now the second thing which will solve it immediately is, is your blind sketch. ये जो भी कुछ आपने पढ़ा, राइट, ये पूरी पूरी स्टोरी will make sense जब मैं पूरी बात खत्म कर लूंगा, तो अभी सुनो पहले ध्यान से कि जो भी कुछ आपने पढ़ा वो लेट से एक घंटा मैंने पढ़ा या एक चैप्टर मैंने खत्म किया, एक चैप्टर, चैप्टर खत्म करने के बाद I will have to create without looking at the content, बिना उस चैप्टर के पन्ने देखे, बिना कंटेंट को देखे मुझे क्या क्रिएट करना होगा। मे बी उस चैप्टर में अगर लेट से हिस्ट्री का चैप्टर है तो मुझे टाइमलाइन क्रिएट करनी पड़ेगी, या फिर कोई माइंड मैप क्रिएट करना पड़ेगा, या जो भी आप उससे बनाना चाहें, और आपको देखना पड़ेगा कि आपकी रिकॉल वैल्यू कितनी ज्यादा है, राइट, हाँ, कितना आप रिकॉल कर पा रहे हैं, है ना। तो उससे क्या होगा, उससे दिमाग को तुरंत जो थोड़ा सा इंस्टेंट स्टिमुलेंट मिलेगा कि यार जो है वाओ, है ना, ये सारी बातें याद है, कॉन्फिडेंस आने लगेगा, अच्छा लगने लगेगा। तो instead of waiting for let's say one week two week, right, कि हम दो हफ्ते बाद ऐसा करेंगे, तुरंत अगर ब्लैंक पेज पे आपने क्रिएट कर लिया, this can be rough and this can also become your rough notes, right, sketch notes या माइक्रो नोट्स बन सकते हैं तुम्हारे, कि हाँ कम शॉर्ट में पूरा पूरा चैप्टर जो है एक पन्ने में लिखना है, पूरा चैप्टर पढ़ लिया है, एक ही पन्ने में टाइमलाइन बना के, माइंड मैप बना के, जो जो फैक्ट्स हैं, जो जो एनालिसिस बातें याद हैं वो लिख डालो वहीं पे। तो पूरे चैप्टर का क्या क्रिएट हो जाएगा, माइक्रो नोट्स भी क्रिएट हो जाएगा, राइट। हो सकता है इनिशियल स्टेज में दो चार पन्ने लग जाएं, that is fine, it's okay. Initial stage में हो सकता है ये पढ़ने लायक भी ना रहे, आपको डिस्कार्ड करना पड़े, it is fine. यहां पे जो मुद्दा है, मुद्दा ये है कि जो बोरिंग काम था अब धीरे धीरे अच्छा लगने लगे, राइट, है ना, कि आप कोई ऐसा स्केच क्रिएट कर रहे हैं, कोई ऐसा टाइमलाइन, कोई माइंड मैप क्रिएट कर रहे हैं जो उस पूरे चैप्टर की आपको याद दिलाता है, जो जो बातें आपको याद हैं उसमें आपको पूरा पिरो देनी है। Maybe this will be like 15 minutes 20 minutes game जो आप अपने साथ खेल रहे हो, जो कि इंटरटेनिंग भी है और प्लस, प्लस आपके पूरे पिछले 1-2 घंटे का आउटकम भी है, आपको अच्छा लगने लगेगा, राइट, है ना। तो दो बातें, या तो, या तो एक तो टेस्ट तो है ही, या तो नहीं, दोनों ही। तो एक टेस्ट तो एंड गेम होना ही चाहिए जो थोड़ा सा ज्यादा समय बाद होगा, और दूसरा जो एंड गेम है वो आपका एक ब्लाइंड स्केच होगा जिसमें आप कंटेंट नहीं देखेंगे और, और वो सारी बातें जो आपने रिटेन कर ली है वो ब्लैंक पेज पे लिखेंगे। इनफैक्ट ये ऑटोमेटिकली आपका एक और revision हो गया और वो भी तुरंत ही हो गया। तो इससे क्या होगा, रिटेंशन भी बहुत हाई हो जाएगा। और समझ आ रही है, इससे रिटेंशन आपका बहुत बढ़िया हो जाएगा कि आपने तुरंत ही उसको जो है you know एक बार हाथ रख के याद कर लिया, ऐसी वाली बात हो गई। लेकिन हाथ रख के याद करने से बेटर है लिखो कि हाँ वो याद भी कर रहे हो, एक बार लिख के भी देख रहे हो। ये जो रिटेंशन आपको देगा ना, this will be a game changer, right, है ना। इसके बाद आप समझिए कि ये 3 revision के बराबर है, वो एक राउंड में तीसरा 3 revision हो सकते हैं अगर आपने ये चीज कर ली कि आप याद भी कर रहे हैं और लिख भी रहे हैं, गजब याद हो जाएगा, है ना। तो this will be really helpful, this step is very very helpful कि हाँ आप टेस्ट भी डिसाइड करेंगे और ब्लड ये जो है ब्लाइंड स्केच करेंगे। ये तो this was the second step. हमने समझा कि हाँ भाई टारगेट होना जो है बहुत जरूरी है कि हाँ revise क्या करना है पहला हमने समझा, और दूसरा पॉइंट टारगेट, टारगेट में टेस्ट होगा प्लस टारगेट में ब्लाइंड स्केच होगा। Now comes the third point which is planner. अब ये बेसिक पॉइंट है, ये आप एनीवे करते हो, है ना। मैं क्या कह रहा हूं कि थोड़ा सा स्ट्रेटेजिकली करो। आपको अब पता है, अब आपको पता है कि फॉर एग्जांपल जैसे prelims का एग्जाम हम मान लें, prelims अगर हम देखें तो हम कहेंगे कि हाँ भाई prelims लेट से इस पॉइंट पे एग्जिस्ट करता है, एक डी डे है जहां पे prelims है, और लेट से आपके पास, आपके पास 7 सब्जेक्ट हैं, है ना, कि हाँ हिस्ट्री है तो लेट से आपने ज्योग्राफी, ज्योग्राफी के लिए आपने कहा कि हाँ ज्योग्राफी में मुझे लेट से 10 दिन चाहिए, right, 10 days to revise. Geography का ऑफकोर्स कंटेंट देखते हुए आपको पता है कि क्या revise करना है, राइट, अकॉर्डिंगली आपने 10 दिन एलोकेट करे और ये टेस्ट 1 है। ये जो मैं कह रहा, कह रहा हूं this is tentative discussion, आप इसे एनहांस कर सकते हैं, बेटर कर सकते हैं, कोई दिक्कत की बात नहीं, राइट। प्लस, प्लस फिर आपने कहा कि हाँ मैं 10 दिन और एलोकेट करूंगा, हिस्ट्री कंप्लीट करूंगा, राइट, हिस्ट्री, और मेरा टेस्ट 2 होगा। सिमिलरली आप कहो कि हाँ मैं पॉलिटी, पॉलिटी में 10 दिन दूंगा, राइट, 10 डेज, 10 डेज और, और टेस्ट 3 दूंगा, राइट, है ना। फिर आप कहो कि हाँ एनवायरनमेंट छोटा, कंपैरेटिवली छोटा है, या इकोनॉमी कह लो पहले, इसमें भी मैं 10 डेज दे दूंगा या 8 डेज दे दूंगा, what ever suits you, और फिर एक चौथा टेस्ट दूंगा, राइट। Then टी फाइव जो है, टी फाइव मेरा टेस्ट वो है, वो है लेट से एनवायरनमेंट का, और ये हो सकता है मे बी 7 दिन बाद। सिमिलरली साइंस एंड टेक थोड़ा और छोटा टॉपिक है तो टी सिक्स, टी सिक्स में साइंस एंड टेक डाल देते हैं और, और इसमें भी लेट से 5 दिन दे देते हैं, 5 डेज। आफ्टर 5 डेज टी सिक्स, अब 5 दिन में सिर्फ और सिर्फ क्या पढ़ रहा हूँ, साइंस एंड टेक पढ़ रहा हूँ, राइट। सिमिलरली, सिमिलरली जो है लेट से एक और करंट अफेयर ले लेते हैं और करंट, करंट अफेयर में एलोकेट कर लेते हैं लेट से 10 डेज, और फिर मैं टी सेवन दूंगा। आप कहेंगे सर साथ ही टेस्ट देने क्या, मैं ऐसा कोई रिकमेंडेशन नहीं दे रहा, राइट। मेरे हिसाब से, मेरे हिसाब से you should be targeting close to 25 test अगर आप prelims देने वाले हैं, है ना। भाई मैं यूपीएससी पढ़ाता हूँ तो यूपीएससी की बात करूं, अगर यूपीएससी prelims की हम बात कर रहे हैं तो upsc cse के पहले 20 टेस्ट आप टारगेट करें, पर आप कहेंगे सर साथ ही लिखा हुआ है, अरे लिखा हुआ है, this is for understanding, tentative. अब आप ऐसा भी कर सकते हैं कि हाँ हर, हर गैप के बीचों बीच एक टेस्ट और दे सकते हैं, राइट, टी ए टी बी, कि हाँ आधा पढ़ लेंगे फिर एक टेस्ट दे देंगे, ऐसा भी हो सकता है, है ना, इट्स ओके। अभी भी आज से भी ऑलमोस्ट 80 प्लस डेज हैं आपके पास, राइट, है ना। अभी वीडियो लाइव जाएगा उस पर डिपेंड कर रहा है, बट स्टिल, स्टिल जो है, आ, स्टिल आप समझिए आपके पास है 70 दिन तो है ही, तो हर सब्जेक्ट पे अच्छा खासा टाइम एलोकेट हो सकता है। लास्ट में टेस्ट और आप बढ़ा सकते हैं, क्विक revision और हो सकता है, तो एटलीस्ट वन राउंड ऑफ revision अगर हम इस शॉर्ट स्पैन में देखें तो ये भी है। बट आई एम सेइंग कि हम prelims 2024 की बात नहीं कर रहे हैं, हम revision इन जनरल की बात कर रहे हैं, राइट, है ना। prelims 2024 में भी पूरी तरह से ये सारी बातें लागू हैं और आप इसको अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं, गेम चेंजर है आपके लिए, राइट। बट हम, हम कह रहे हैं कि हाँ revision इन जनरल हमारी जो हैबिट होनी चाहिए वो ऐसी हो सकती है, वो गेम चेंजर होगी, राइट, है ना। ये हम बात यहाँ पे कर रहे हैं। तो फिलहाल तो आपका टेस्ट का टारगेट आपका इस तरीके से डिसाइड हो गया। आपका पूरा गूगल प्लानर या गूगल शीट पे ऐसा प्लान बना लीजिए जिसमें ये सारी बातें डिसाइडेड है। नाउ यू नो कि मेरे पास 10 दिन है और हिस्ट्री मुझे पढ़ना है, राइट। अज्यूम कर लेते हैं कि 10 दिन है और मुझे हिस्ट्री पढ़ाई करनी है और उसके बाद एक दिन आएगा जब मुझे टेस्ट देना हो। अब ये सेक्शनल हिस्ट्री का भी टेस्ट हो तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन हाँ अगर फुल लेंथ भी है तो कोई बात नहीं। नाउ अब ये हिस्ट्री का जो सिलेबस है अब इसे हम डिवाइड करेंगे लेट से इन 10 दिनों में कि 10 दिनों में मैं पहले दिन क्या पढ़ूंगा, दूसरे दिन क्या पढ़ूंगा, तीसरे दिन क्या पढ़ूंगा, ऐसी हम प्लानिंग करेंगे। तो सेकेंड लेवल ऑफ प्लानिंग होगी कि हाँ हिस्ट्री को आप इस 10 डेज के ऊपर कैसे डिसाइड करते हैं, राइट, है ना। कि जैसे वन डे वन है, right, day one, day one, let से मैं मॉडर्न इंडिया, मॉडर्न इंडिया का जो सीजन 1 है अपना वो पढ़ लेंगे, राइट। डे 2 जो है मॉडर्न इंडिया का सीजन 2 पढ़ लेंगे। जितना भी आप, आप कहेंगे सर ज़्यादा समय लगता है तो हाँ डे 1 में, डे, डे 2 में भी सीजन 1 कंटिन्यू कर लो, राइट, ये फर्स्ट हाफ कर लो, पहली 10 क्लासेस या पहली 8 क्लासेस कर लो, राइट, एंड देन जो है डे 2 में अगली, अगली 7 क्लासेस कर लो, revision जो 7 क्लासेस में पढ़ाया था अपने पढ़ाए हुए हिसाब से बोल रहा हूँ, राइट, है ना। अकॉर्डिंगली, अकॉर्डिंगली आप 10 दिन की प्लानिंग कर सकते हो जिसमें एंशिएंट इंडिया वगैरह सब आप revise कर। हालांकि आप ये भी कह सकते हैं सर इतनी जल्दी नहीं हो पाएगा, डिपेंड्स अपॉन यू, आपकी अपनी स्पीड के हिसाब से आप ये टारगेट लेंगे कि हाँ मुझे 8 क्लासेस का revision करना है, राइट। अब ऐसा कह दिया मैंने 8 क्लासेस का revision एक दिन में करना है। अब मान लीजिए मैं एक दिन में 8 घंटे देने को रेडी हूं, 8 से 12 घंटे, क्योंकि prelims आने वाला है लेट से, तो 8 से 10 घंटे कह लो कि 8 से 10 घंटे देने को मैं रेडी हूं। Now I have to allocate, इसे फर्दर ब्रेक डाउन करना पड़ेगा कि डे वन, डे वन जो है, डे वन तो आज मैं सुबह बैठा या कल रात को बैठा और आज की प्लानिंग कर ली, जैसे भी आप करें, सुबह सबसे पहले प्लानिंग कर ली कि हाँ ये, ये जो 8 क्लासेस हैं इसमें हर क्लास में जरूरी नहीं सेम हो, बट मान लो कि हर क्लास में आपको 1 घंटा देना है, 1 आवर। ये है हमारा चौथा स्टेप। तो now we are entering into the fourth step कि एक तो प्लानर बना लेना है and now we will apply a technique called pomodoro technique.
pomodoro technique. अब मैं pomodoro technique एग्जैक्टली यूज नहीं करने जा रहा, हम इसको मॉडिफाई कर लेंगे अपनी पढ़ाई के अनुसार। pomodoro technique बहुत चीज़ों में अप्लाई करी जा सकती है, it is not only for the studies, but, but जो है अभी जो हम बात करने जा रहे हैं इसको थोड़ा मॉडिफाई करके अपने यूजेज के लिए हम करने जा रहे हैं, राइट। समझिएगा बात को। तो we are discussing Pomodoro, not exact Pomodoro but modified version of Pomodoro. अब इसमें क्या होगा कि हमने डिसाइड किया कि आज जो डे वन है, डे वन, डे वन उसमें, उसमें मेरे पास लेट से, लेट से just for the sake of discussion छह चैप्टर है। अब पहला चैप्टर जो है वो थोड़ा सा बड़ा है तो उसमें एक घंटा लगेगा क्योंकि सब पढ़ाई करना है। दूसरा चैप्टर जो है उसके नोट्स उतने ज़्यादा नहीं है, बीस ही पन्ने हैं, तो मे बी फोर्टी मिनट्स लगेंगे, राइट। तीसरा चैप्टर जो है वो उसमें शायद थर्टी मिनट्स ही लगेंगे। चौथा चैप्टर शायद अगर बड़ा है तो उसमें लेट, लेट से सिक्सटी मिनट्स लगेंगे। ऐसे करके मुझे ये टाइम, और ऐसा कुछ स्ट्रिक्ट नहीं है कि सर कैसे पता, नंबर ऑफ पेजेस के हिसाब से कि इतने पेजेस हैं तो रफली इतना समय लग जाएगा, राइट। तो ये टाइम एलोकेट मुझे करना पड़ेगा, मुझे डिसाइड करना पड़ेगा। अब मेरे पास समय है, फॉर एग्जाम्पल अब मैं चैप्टर वन करने बैठा। अब चैप्टर वन करने के पहले what I have to do, मुझे एक साठ मिनट का टाइमर लगाना होगा। तो मैं एक साठ मिनट का टाइमर लगाऊंगा और दुनिया भूल जाऊंगा। सामने स्टॉप वॉच चल रही है, टिक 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 टिक, समय चालू हो चुका है और अब मेरे पास सोचने के लिए कुछ भी नहीं है एक्सेप्ट फॉर that chapter. अब मेरा फोन आए, दुनिया में भूकंप आ जाए, कुछ भी हो जाए, मैं हिल नहीं सकता, राइट। मम्मी धनिया लेने के लिए बुलाएं, कोई फर्क नहीं पड़ता, राइट। अब ये साठ मिनट जो मैंने डेडिकेट कर दिए हैं, ये साठ मिनट मुझसे कोई नहीं छीन सकता, है ना। मुझे बेस्ट अपना खेलना पड़ेगा। तो now, now it is like ये साठ minute will increase your efficiency like anything, because सामने जो घड़ी है जो बता रही है कि समय कम होता जा रहा है, राइट, आप तेजी से पढ़ेंगे और जो एफिशिएंसी आएगी इसमें वो गजब की एफिशिएंसी आएगी। This will be game changer for you, right, है ना। एकदम आप ये करके देखिए, आपको रियलाइज होगा कि हाँ ऐसा तो था ही नहीं। इनफैक्ट ये थोड़ा एग्जॉस्टिव भी है, राइट। चार स्टेप के बाद थोड़ा थक भी जाओगे, तो it is very very important to take breaks as well, कि हर, हर स्टेप के बाद लेट से दस मिनट का थोड़ा सा ब्रेक, कि हाँ थोड़ा सा जो है रिलैक्स हो गए, थोड़ी देर गाना सुन लिया या फिर ध्यान लगा लिया, मेडिटेट कर लिया, बीच में थोड़ा सा इस तरह का ब्रेक आपको लेना पड़ेगा। But this will be like super efficient way. आप फर्जी टाइम पास इधर उधर ये देख रहे हैं, वो देख रहे हैं, पन्ना पलट रहे हैं, ये सब नहीं करेंगे, क्योंकि आपके पास सिर्फ साठ मिनट है और आपको ये एक चैप्टर खत्म करना है, राइट। गजब का जो है you can say परिवर्तन आएगा और धीरे धीरे सही में आप इस पूरे दिन में जो आपने डिसाइड किया है ऑलमोस्ट आप अचीव कर ले जाएंगे, अगर आप ओवर एम्बिशियस नहीं। अब ऐसा नहीं कि एक दिन में लिखा कि लक्ष्मीकांत खत्म करेंगे और फिर लिखा एक घंटे में लक्ष्मीकांत खत्म हो जाएगी, अरे ऐसे थोड़े होता है। It has to be realistic, it has to be practical, जो आप अपने, अपनी स्पीड के हिसाब से कर सकते हैं, इतना आपको पता है, अकॉर्डिंगली मॉडिफाई करना पड़ेगा, है ना, कि हाँ ठीक है। अब मान लो, मान लो जो है चैप्टर साठ मिनट में नहीं खत्म हुआ, नाइंटी परसेंट ही खत्म हुआ, it's okay.
राइट, फाइन, है ना, टाइमर जीरो हो जाने दो, कोई बात नहीं, और वो जितना बचा है उसे फटाफट खत्म कर डालो, इट्स ओके। ऐसा जरा हार्ड एंड फास्ट नहीं कि साठ मिनट में नहीं खत्म हुआ तो बंद कर देंगे, किताब जला ही देंगे, ये सब नहीं है। लेकिन हाँ जो है इट विल बी लाइक कि यू शुड टारगेट कि हाँ साठ मिनट में हम इसे खत्म करेंगे, चालीस मिनट अगर हमने लिया है तो हम खत्म करेंगे। और जितना भी एक्चुअल टाइम लगे, फॉर एग्जाम्पल आपको एक घंटा बीस मिनट लगे, है ना, तो ये सब लिखना है या काउंटिंग करनी है, हवा में नहीं चल रहा है ना, ये आपकी शीट पे आपके उसमें लिखा होना चाहिए कि हाँ साठ मिनट नहीं भाई, मुझे यहाँ पे जो है अस्सी मिनट लगे, सो दैट यू अंडरस्टैंड कि जो आप टारगेट लेते हैं आपको उससे ज्यादा समय लग रहा है, यानी, यानी पेजेस के हिसाब से जो स्पीड है वो थोड़ी सी कम है, यानी हल्का सा समय बढ़ाना पड़ेगा, राइट। बहुत ज्यादा नहीं कि रिलैक्स हो जाओ कि बहुत समय दे दिया, ऐसा भी नहीं। तो जहां तीस मिनट लिखा है, चालीस मिनट लिखा है, यानी कि यहाँ एक्चुअली शायद पचास मिनट होना चाहिए। ये रियलाइजेशन धीरे धीरे आने लगेगा, धीरे धीरे आप परफेक्शन की तरफ आप बढ़ने लगे। जैसा कि मैंने कहा कि ये बहुत एफिशिएंट है, बट हाँ थकाऊ भी बहुत है, लेकिन इससे जो, जो आपका जो यू कैन से जो टाइम है वो बहुत अच्छा कंज्यूम हो। Also as we had discussed, हर चैप्टर कंप्लीट करने के बाद एक आपको ब्लाइंड स्केच भी बनाना है दोस्त, राइट, और इससे कॉन्फिडेंस आने लगेगा, आपको और अच्छा लगने लगेगा, अपने आप आप दूसरे चैप्टर की तरफ मूव करने लगेंगे, वो खत्म करेंगे उसका ब्लाइंड स्केच, अगला खत्म करेंगे उसका ब्लाइंड स्केच, अगला खत्म करेंगे उसका blind sketch. By the end you will have like eight ten pages जिसमें ये सारी कहानियां होंगी, right. Let's say fifteen pages, it's okay, it's fine, जो भी जितने भी जरूरत है आपको। तो यहाँ पे पेज का काउंट नहीं है कि एक ही पन्ने में खत्म करना है, ऐसा कुछ नहीं है, जितना भी आपको सही लगे आप यूज कर सकते हैं, और हर, हर revision के साथ आपको इसे यूज करना होगा। इन चार स्टेप्स के द्वारा आपकी जो पूरी revision करने की जो कथा है वो बदल जाएगी, है ना, कि हाँ आपको पता है कि वही revise करना है जो पढ़ा था, इसीलिए इसको revision कहते हैं। दूसरी बात, टारगेट बहुत इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये जो है बहुत बोरिंग है, revision बोरिंग होता है तो टेस्ट और ब्लाइंड स्केच दो आपके टारगेट है। तीसरा प्लानर, कि हाँ कैसे इस, इन सारी चीज़ों को आप अरेंज करेंगे वो यहाँ पे आप प्लान करोगे और फिर आप लगाओगे उस प्लान पे डेली बेसिस पे, आवरली बेसिस पे पोमोडोरो, राइट, जो कि आपको एफिशिएंट बना देगा। प्लस, प्लस आप जो ब्लाइंड स्केच बनाएंगे उससे आपका एंटरटेनमेंट भी होता रहेगा, आप बहुत अच्छा फील करेंगे इस पूरे revision के दौरान। तो it will not at all be boring, it will be very very entertaining और आप करते रह जाएंगे, राइट, है ना। आप रुकेंगे नहीं, आपको revise करना भी अच्छा लगने लगेगा, दिमाग आपका ये नहीं बोलेगा कि नहीं करेंगे नहीं करेंगे, दिमाग कहेगा revise कब करोगे, मजा आता है, है ना। तो revision will, will become fun. Also it is very very important कि जो भी आप टेस्ट दे रहे हैं उसको एनालाइज भी करें, बट ये इस वीडियो का मुद्दा नहीं है तो उस तरफ हम डाइग्रेस नहीं करेंगे, बट येस, तो आई होप ये बात आपको समझ में आई होगी। Now some additional points, right, है ना, कि ये पूरी मेन बात हमने समझी। तो कहानी ये चार स्टेप की थी, ये चार स्टेप अगर आप समझिए तो बहुत बढ़िया। अब इसमें कुछ बातें और ध्यान रखेंगे। पहली बात, पहली बात जो है इंडेक्स बनाना, this is also very very important कि जो आपके सात सब्जेक्ट हैं, हिस्ट्री, ज्योग्राफी, पॉलिटी, इकोनॉमी, तो कोई एक डायरी बनाइए और उसके सामने ऐसे चार्ट बनाइए, दिस इज राउंड वन यानी revision वन, डेट डालिए किस दिन किया था या कब तक खत्म हो गया, ये कब से कब तक चला, कब से कब तक चला, कब से कब तक चला, कब से, एटलीस्ट टिक तो मार ही दी, कुछ नहीं समझ में आ रहा तो टिक मार दिए कि हाँ एक राउंड हो गया। जब राउंड टू हो तो राउंड टू हो गया, राइट, राउंड थ्री हो तो राउंड थ्री हो गया। करते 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 जो है आप कोशिश करिए कि पांच सेट ऑफ revision, स्पेशली जो 2025 देने वाले हैं, 26 देने वाले हैं, पांच सेट ऑफ revision तो bare minimum target, bare minimum. लेकिन, लेकिन it is very much feasible to do like 15 sets of revision, 20 sets of revision. आप कहेंगे सर कैसी बात कर रहे हो, इतना समय लगता है। अब इसमें एक गुड न्यूज़ है, राइट। तो पहली बात, खैर ये इंडेक्सिंग गुड न्यूज़ पे आएंगे, बट हाँ indexing is important. Indexing will give you a lot of confidence, है ना, कि हाँ जो है आपको, आप हवा में बातें नहीं करोगे, आपको पता है कि मैंने इतना revise किया हुआ है कि मेहनत ज़ाया नहीं जा रही है, चीज़ें यहाँ भरी हुई हैं, पता है आपको। तो इसी से दूसरी बात निकलती है, do not ask generic questions. आपका दिमाग जो है, अगर आपने अपने आप से ऐसा सवाल पूछा कि क्या मुझे मॉडर्न इंडिया आती है, इसका ऑब्वियस सा जवाब है नहीं। आपका दिमाग कहेगा आपको नहीं आती। क्यों? क्योंकि जेनेरिक क्वेश्चन है, वो टेंशन नहीं लेना चाहता, है ना, उसको डर है कि, दिमाग को डर है कि आपने कहीं पूछ लिया क्या आता है तो दिक्कत हो जाएगी, क्या ही बताएगा क्या आता है। लेकिन अगर आप स्पेसिफिक सवाल पूछेंगे कि for example let's say Shah Alam को जो है कौन इलाहाबाद से वापस दिल्ली लेकर आया था, तब आपको याद आएगी, वो कहानी याद आएगी, अच्छा हाँ ऐसा हो रहा था, वो था, अरे वो था, राइट है ना, कि हाँ भाई जो है, अ, सिंधिया थे, then Yashwantrao Holkar थे, ऐसे करके नाम याद आने आपको लगेंगे। तो then अगर आप स्पेसिफिक सवाल पूछेंगे तो आपको स्पेसिफिक जवाब मिलेगा, अगर आप जेनेरिक सवाल पूछेंगे तो आपको जवाब भी जेनेरिक मिलेगा। तो अपने आप से कभी भी ऐसे जेनेरिक सवाल मत पूछिए कि मुझे आता है नहीं आता है, आप कॉन्फिडेंस आपका कम होने लगेगा, आप थोड़ा सा डाउट करने लगेंगे, सेल्फ डाउट की तरफ जाने लगेंगे। तो never do that, just focus on, on maths, just focus on numbers कि हाँ मैंने इतनी बार पढ़ा हुआ है मेरा टेस्ट में। इसके अलावा दूसरा इंपॉर्टेंट इंडिकेटर है आपका टेस्ट, टेस्ट का स्कोर। टेस्ट का स्कोर आपको बता रहा है कि आप कितना अच्छा पढ़ा है, राइट। अगर टेस्ट का स्कोर नहीं है तो फिर और मेहनत करिए, उसे फिगर आउट करिए टेस्ट का स्कोर क्यों नहीं है। अब टेस्ट के बारे में हम लोग किसी और वीडियो में बात करेंगे, बट फिलहाल, फिलहाल तो हमने समझा कि हाँ ये दोनों पॉइंट भी इंपॉर्टेंट है, वो चार, ये तो, ये तो दोनों जेनरिक पॉइंट है, बेसिक पॉइंट। अब आते हैं गुड न्यूज पे। अभी ग्राफ आपको बता रहा है कि हाँ भाई धीरे धीरे आप भूल जाते हैं, पर ये भूलने का ग्राफ नहीं है। ये जो ग्राफ है, ये ग्राफ है टाइम का, time duration in one round of revision, और ये है नंबर ऑफ revision. तो जब आप पहली बार revise करते हैं बहुत समय लगता है, है ना, काफी टाइम लगता है। मे बी अगर लेट से मैंने आपको जो है कोई सब्जेक्ट 50 घंटे पढ़ा है, मैंने आपको एंशिएंट इंडिया 50 घंटे पढ़ा है मान लो, तो उसको revise करने में हो सकता है आपको 50 घंटे लग जाए, पॉसिबल, राइट है ना, कि पहला जो सेल्फ study है या जो एसिमिलेशन है, पहला रिव्यू है, उसमें हो सकता है आपको उतना ही टाइम ले ले जितना मैंने क्लास में लिया था। लेकिन जब आप दूसरी बार revise करेंगे तो यू will find कि there is a marked जो है, uh, you know decline in the time. हो सकता है ये 30 घंटे 40 घंटे में ही हो जाए। अगली बार जब आप revise करेंगे तो ये 20 घंटे के आसपास, 22 घंटे के आसपास पहुंच जाएगा। अगली बार revise करेंगे ये 10 घंटे के अंदर आने लगेगा, राइट। तो धीरे धीरे अब डिपेंड करता है आपकी ग्रास्पिंग पावर और आप कितनी जल्दी revise कर रहे हैं, धीरे धीरे ये नंबर बहुत कम हो जाएगा। And that is the reason कि वो 15 बार 16 बार revision पॉसिबल है, क्योंकि अगर 5 घंटे में कोई सब्जेक्ट revise हो सकता है तो रोज करो, राइट है ना, कि हाँ एग्जाम से पहले आप बहुत बार कर सकते हैं। तो that is the reason कि नंबर जो है, क्योंकि इतना छोटा नंबर होने लगेगा, आपके नोट्स धीरे धीरे इतने क्रिस्प होने लगेंगे क्योंकि आप उसको बना रहे हैं, स्केच वगैरह बना रहे हैं, तो धीरे धीरे वही आपके नोट्स बन जाएंगे।
पांचवी छठी बार जब आप स्केच बनाएंगे, राइट, तो वही आपके एक शॉर्ट नोट की तरह काम करेगा, राइट। अब सिर्फ वही देखेंगे और बातें याद आ जाएंगी सारी की सारी, और फिर कुछ दिक्कत ही नहीं है। वही मुश्किल से जो है एंशिएंट इंडिया में वो बीस पन्ने पलटने, एंशिएंट इंडिया याद आ गई, राइट। मॉडर्न इंडिया में शायद तीस चालीस पन्ने पलटने, पूरी पूरी मॉडर्न इंडिया हो गई। तो देन शायद दो घंटे में तीन घंटे में आप मॉडर्न इंडिया करने लग जाएं। अच्छा, जो मैं शायद कह रहा हूँ है ना, ये है टाइम टेंटेटिव है, लेकिन हाँ ये यकीन रखो मैं कर चुका हूँ, राइट, है ना। That is the reason I know कि हाँ ये माइक्रो नोट जैसे जैसे आते जाएंगे कहानी बहुत आसान हो जाएगी, राइट। सिर्फ आपको पन्ने पलटने वही वाले, है ना, और पांच घंटे मैक्सिमम पांच घंटे लगेंगे कि आप मॉडर्न इंडिया पूरी revise कर देंगे। इनफैक्ट एक दिन ऐसा आएगा कि prelims के एक हफ्ते पहले, राइट, आप सारा सब्जेक्ट शायद दो बार कर सकते हैं, एटलीस्ट एक बार तो आराम से कर सकते हैं, कोई रोकने वाला नहीं। तो the point is, the point is कि हाँ आपका revision टाइम कम हो रहा है, and that is the reason उस इंडेक्स में दस नंबर भी पॉसिबल है, पंद्रह बार भी revision पॉसिबल है, बीस बार भी revision पॉसिबल है। तो आई होप जो है इससे आपको कॉन्फिडेंस मिला होगा और समझ में आया होगा कि हाँ जो है कैसे आप आगे बढ़ें। एक बार क्विक revision कि सबसे पहले ये डिसाइड करें कि क्या revise करना है, राइट, वही revise करना जो पहले पढ़ा था। दूसरा टारगेट होना चाहिए क्योंकि बोरिंग होता है, तो टेस्ट टारगेट हो सकता है, आपके ब्लैंक, ब्लैंक स्केचेस टारगेट हो सकते हैं, टाइमलाइन बनाइए, माइंड मैप बनाइए, देन प्लान बनाइए पूरा अपना revision प्लान इंपॉर्टेंट है, and then pomodoro technique apply करिए, एंड बहुत ईजिली आप इस पूरे revision को कर पाएंगे। तो I hope this was, this was very clear. And plus जो है ये मेरा टेलीग्राम चैनल है, टेलीग्राम ग्रुप है एक्चुअली, आप इसे स्कैन करके भी जो है इस ग्रुप तक पहुंच सकते हैं। ये डिस्कशन ग्रुप है और इसमें आप जैसे सारे बच्चे हैं इसमें, प्लस, प्लस एक पीडीएफ का एक चैनल भी है, इसमें ग्रुप भी है जिसमें, जिसमें बहुत सारे कंपाइलेशन, बहुत सारी शीट्स वगैरह ऑलरेडी अपलोडेड है, बीच बीच में अपलोड करता रहता हूँ जो भी मैं क्रिएट करता जाता हूँ, राइट। बाकी आप अकॉर्डिंगली अपने इंटरेस्ट के हिसाब से बच्चों से बातें कर सकते हैं, right. This will also help you, also I will be there, तो जो है मैं भी कुछ कुछ आपसे बातें करता रहूँगा, अपडेट्स देता रहूँगा, आप मुझसे डायरेक्ट भी बात कर सकते हैं। तो बाकी, बाकी जो है best of luck for examination. अब जिस एग्जाम की भी तैयारी कर रहे हैं, आई एम वेरी श्योर कि आप बहुत अच्छा परफॉर्म करेंगे। जय हिंद, जय भारत, बेस्ट ऑफ लक।